ओम नमो भगवते वासुदेवाय। दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज सुनिए कामिका एकादशी के दिन सुनी जाने वाली व्रत कथा। व्रत कथा शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय जरूर लिखिएगा। एकादशी के दिन भगवान विष्णु का नाम लेने से हर मनोकामना पूरी हो जाती है। आइए दोस्तों सुनते हैं kamika Ekadashi ki katha. धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे प्रभु, मैंने आषाढ़ महीने के शुक्ल पक्ष की देवशयनी एकादशी का तो विस्तार पूर्वक वर्णन सुन लिया। अब आप कृपा करके मुझे सावन माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी की कथा सुनाने की कृपा करें। इस एकादशी का नाम क्या है, इसकी विधि क्या है, इसमें किस देवता की पूजा की जाती है और इसका उपवास करने से मनुष्य को किस फल की प्राप्ति होती है। धर्मराज युधिष्ठिर की बात सुनकर भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे श्रेष्ठ धनुर्धर, मैं सावन महीने की पवित्र एकादशी की कथा तुमसे कहता हूँ, ध्यानपूर्वक सुनो। एक बार इस एकादशी की पावन कथा को भीष्म पितामह ने लोकहित के लिए नारद मुनि से कहा था। एक समय नारद जी ने कहा, हे पितामह, आज मेरी सावन के कृष्ण पक्ष की एकादशी की कथा सुनने की बहुत तीव्र इच्छा हो रही है, अतः आप कृपा करके इस व्रत की कथा मुझे विधान पूर्वक सुनाइए। तब नारद जी की इच्छा को सुनकर पितामह भीष्म ने कहा, हे नारद जी, आपने बहुत ही सुंदर प्रस्ताव किया है। अब आप बहुत ध्यानपूर्वक इस कथा को सुनिए। सावन महीने के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम कामिका एकादशी है। इस एकादशी की कथा सुनने मात्र से ही वाजपेयी यज्ञ के फल की प्राप्ति हो जाती है। कामिका एकादशी के उपवास में शंख, चक्र, गदाधारी भगवान विष्णु की पूजा की जाती है और जो मनुष्य इस एकादशी के दिन धूप, दीप, नैवेद्य आदि से भगवान विष्णु की पूजा कर लेता है, उन्हें गंगा स्नान के फल से भी उत्तम फल की प्राप्ति हो जाती है। सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण में केदार और कुरुक्षेत्र में स्नान करने से जिस पुण्य की प्राप्ति होती है, वही पुण्य कामिका एकादशी के दिन भगवान विष्णु की भक्ति पूर्वक पूजा करने से ही प्राप्त हो जाता है। कहा जाता है कि संसार में श्री हरि की पूजा का फल सबसे ज्यादा होता है, इसलिए भक्ति पूर्वक श्रद्धा पूर्वक भगवान श्री हरि की पूजा अगर आप ना कर पाएं तो सावन के महीने में आने वाली कृष्ण पक्ष की एकादशी के दिन उपवास अवश्य करना चाहिए। कामिका एकादशी के दिन तुलसी दल से भगवान श्री हरि की पूजा करने का फल एक बार स्वर्ण और चार बार चांदी के दान के फल के बराबर मिल जाता है। भगवान विष्णु रत्न, मोती, मणि आदि आभूषणों की अपेक्षा तुलसी दल से ज्यादा प्रसन्न हो जाते हैं।
एक गांव में एक वीर क्षत्रिय रहता था। एक दिन किसी कारणवश उसकी एक ब्राह्मण से हाथापाई हो गई। हाथापाई इतनी बढ़ गई कि उससे ब्राह्मण की मृत्यु हो गई। अपने हाथों मारे गए ब्राह्मण का क्रियाक्रम जब उस क्षत्रिय ने करना चाहा तो पंडितों ने उसे क्रिया में शामिल होने से मना कर दिया। ब्राह्मणों ने कहा कि तुम पर ब्रह्महत्या का दोष लगा है, पहले प्रायश्चित कर इस पाप से मुक्त हो जाओ, तभी हम तुम्हारे घर पर भोजन कर पाएंगे। ब्राह्मणों की बात सुनकर क्षत्रिय ने पूछा कि इस पाप से मुक्त होने के कोई तो उपाय होंगे, मुझे कृपा करके उस उपाय को बताइए। तब ब्राह्मणों ने बताया कि श्रावण महीने के कृष्ण पक्ष की एकादशी को भक्तिभाव से भगवान श्रीधर का व्रत और पूजन कर, ब्राह्मणों को भोजन कराकर और दक्षिणा के साथ आशीर्वाद प्राप्त करने से ही तुम्हें इस ब्रह्महत्या के पाप से मुक्ति मिल पाएगी। इस उपाय को जानकर क्षत्रिय ने सावन महीने के कृष्ण पक्ष की कामिका एकादशी का व्रत विधि पूर्वक किया और ब्राह्मणों को भोजन कराया, जिसके प्रभाव से उसे ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्ति मिल गई। उसी रात भगवान श्री हरि ने क्षत्रिय को दर्शन देकर कहा, तुम्हें ब्रह्म हत्या के पाप से मुक्ति मिल गई है। कहा जाता है कि इस व्रत के करने से ब्रह्म हत्या आदि के सभी पाप भी नष्ट हो जाते हैं और इस लोक में सुख भोग कर मनुष्य अंत में विष्णु लोक को जाते हैं। कामिका एकादशी के दिन इस व्रत कथा को सुनने से या दूसरों को सुनाने से मनुष्य स्वर्ग लोक को प्राप्त करते हैं। बोलो भगवान विष्णु की जय। दोस्तों, ये थी कामिका एकादशी के दिन सुनी जाने वाली व्रत कथा। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।